हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आपका मेरे YouTube channel Abhishek information and technology में बहुत बहुत स्वागत है।
दोस्तों, अगर आपको भी बार बार अपने फ़ोन के Data Files को कंप्यूटर में और कंप्यूटर के Data Files को फ़ोन में ट्रांसफ़र करना होता है और हर बार आपको फ़ाइल ट्रांसफ़र करने के लिए डेटा केबल वायर का इस्तेमाल करना पड़ता है और बार बार आप डेटा केबल वायर को कनेक्ट करके परेशान हो गए हो तो अब आपको और ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक ऐसा तरीका है जिसे करना बहुत ही आसान है और आपको बार बार डेटा केबल वायर को कनेक्ट करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। यहाँ आप बिना डेटा केबल वायर के अपने फ़ोन के Data Files को कंप्यूटर में और अपने कंप्यूटर के Data Files को फ़ोन में बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में पावर मिरर नाम से एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के बाद इस ऐप को ओपन करें। ओपन करने के बाद उस ऐप में आपको नीचे की तरफ मोर का ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप करें। उसके बाद आपको वहाँ फाइल ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिलेगा, उस ऑप्शन पर टैप करें। उसके बाद आपको एक प्रोसेस दिखेगा जिसमें दो स्टेप दिए हुए होंगे। उन स्टेप्स को आपको बारी-बारी से फॉलो करने हैं। पहले स्टेप के अनुसार आपको अपने कंप्यूटर के किसी ब्राउज़र के सर्च एड्रेस बार में web dot airmore dot com type करके सर्च करना है। ऐसा करते ही आपके उस कंप्यूटर ब्राउज़र में क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए एक पेज खुलकर आएगा। अब आपको वापस अपने फ़ोन से दूसरे स्टेप को फॉलो करने हैं। दूसरे स्टेप में आपको स्कैन टू कनेक्ट का एक बटन ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप करें और आपके कंप्यूटर ब्राउज़र में दिखाए गए क्यूआर कोड को स्कैन करें। स्कैन करते ही आपका फ़ोन आपके कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाएगा और आपको आपके फ़ोन के डेटा फाइल से संबंधित बहुत सारे ऑप्शन दिखने लगेंगे। आप उन ऑप्शंस पर क्लिक करके अपने फ़ोन के Data Files को देख सकते हैं और उन्हें अपने कंप्यूटर या Laptop में एक्सपोर्ट कर सकते हो। अगर आप वहां पर फाइल ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो आपके फ़ोन का फाइल मैनेजर खुल जाएगा। उसके बाद आप किसी भी फोल्डर में जाकर किसी भी फाइल को अपने कंप्यूटर में एक्सपोर्ट कर सकते हो। अगर आप कैटेगरी वाइज किसी फाइल को अपने फ़ोन से अपने कंप्यूटर में एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो इसके लिए बस आपको उस कैटेगरी ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे कि अगर आप म्यूजिक को एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो आपको म्यूजिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अगर आप वीडियो एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो वीडियोज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आप अपने Files को फ़ोन से कंप्यूटर में आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हो। दोस्तों, इस तरह से आप अपने फ़ोन से किसी भी फाइल को अपने कंप्यूटर में एक्सपोर्ट कर ट्रांसफ़र कर सकते हो। अब बात आती है अपने कंप्यूटर से किसी भी फाइल को अपने फ़ोन में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको बस उसी तरह से इंपोर्ट ऑप्शन पर क्लिक करके अपने Files को कंप्यूटर से फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हो। आप फ़ोन के जिस फोल्डर में किसी Files को डालना चाहते हो उस फोल्डर में जाएं और दिए गए इंपोर्ट ऑप्शन पर क्लिक करें।
उसके बाद उस फाइल को चुनें जिसे आप अपने फ़ोन में डालना चाहते हो। फाइल चुनने के बाद ओपन पर क्लिक करें। क्लिक करते ही आपका वो फाइल या फोल्डर आपके फ़ोन में इंपोर्ट होने लगेगा और बस कुछ ही पल में आपका वो फाइल या फोल्डर आपके फ़ोन में इंपोर्ट हो जाएगा। इस तरह से आप किसी भी फाइल या फोल्डर को आप अपने फ़ोन से कंप्यूटर में और कंप्यूटर से फ़ोन में बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र कर पाएंगे। दोस्तों, यहाँ आपको Files को ट्रांसफ़र करने के अलावा कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि reflector, video editor, PDF converter, tools, mind map के अलावा भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ आप रिफ्लेक्टर की मदद से अपने फ़ोन स्क्रीन को कंप्यूटर पर देख पाएंगे। इसका मतलब यह है कि आप जो भी काम अपने फ़ोन में करोगे उसे आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर देख पाओगे। इसे मिरर स्क्रीन भी कहा जाता है। वीडियो एडिटर की मदद से आप किसी वीडियो को एडिट कर पाओगे। पीडीएफ कन्वर्टर की मदद से आप किसी भी डॉक्यूमेंट फाइल को पीडीएफ फाइल के रूप में कन्वर्ट कर पाओगे। टूल्स वाले ऑप्शन में आपको screen recorder, audio recorder, video downloader, video converter के साथ साथ कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं और माइंड मैप में आपको कई सारे टेम्पलेट्स इस्तेमाल करने के लिए मिल जाते हैं। इसके अलावा भी आपको यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने कामों को और ज़्यादा आसान बना सकते हो।
दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हो तो हमारे पेज Abhishek InfoTech को लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, ये थी वो जानकारी। अब आप हमें बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और हमारा कोई वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। तो दोस्तों, आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।